नमस्कार साथियों, मैं आर के मिश्रा engineers adda पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि SSC JE 2023 का नोटिफिकेशंस को लेकर के आप लोगों के बहुत सारे सवाल होंगे, तो वीडियो पूरा देखिएगा और लाइव आप लोगों से बात करेंगे कमेंट सेक्शन में, तो आप लोग मेरे साथ कमेंट में क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, मैं आपके जवाब दे सकता हूं। हालांकि मैंने इस वीडियो में पूरे के पूरे डाउट्स आप लोगों के लेने की कोशिश की है। पहला जो सवाल आप लोगों के मन में बन रहा होगा, जल्दी से सेशंस को फटाफट शेयर कर दीजिएगा और प्लीज़ सेशंस को लाइक करिएगा। और आप लोगों से मैं गुजारिश करूंगा कि एक इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपके माइंडसेट बदले तो ज़रूर प्रिपरेशंस इसी तरीके से करिएगा। सबसे पहला सवाल आप लोगों के मन में होगा कि 2023 का नोटिफिकेशन कब आएगा। तो 2023 का नोटिफिकेशन 2023 में ही आएगा। कब आएगा ये एसएससी को डिसाइड करने दीजिए, पहला सवाल का जवाब। क्योंकि देखो, मैं हमेशा ऑफिशियल चीज़ें तभी बताता हूं जब हमारे पास ऑफिशियल इनपुट होते हैं। हाँ, ये ज़रूर है कि 2023 का एग्ज़ाम कब होगा, नवंबर के आसपास, लेकिन नोटिफिकेशंस कब आएगा तो वो एसएससी ऑन एन एवरेज चार पाँच महीने, चार महीने पहले जारी कर देता है। उसी हिसाब से आप लोग इस बार का एक्सेप्शनल केस बना है। सवाल यह है कि क्या नोटिफिकेशन से पहले आप तैयार हैं एग्जामिनेशंस के लिए? तो जो 2023 में पास आउट होंगे जून जुलाई में, वो एलिजिबल होंगे, जो अभी परसुइंग चल रहे हैं। बाकी तो और उसके पहले के पास आउट स्टूडेंट्स एलिजिबल होते हैं। मैक्सिमम एज लिमिट इसमें 32 साल होता है, कुछ डिपार्टमेंट्स में 30 साल भी होता है, बट आप 32 साल तक जनरल कैटेगरी के लोग एलिजिबल हैं, 30 तक। और इसमें सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल तीनों ही डिपार्टमेंट्स पार्टिसिपेट कर, डिग्री डिप्लोमा हर एक डिपार्टमेंट में अलाउड है। कुछ डिपार्टमेंट में डिप्लोमा के लिए एक्सपीरियंस की ज़रूरत पड़ती है, जैसे मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस हो गया। और उसके बाद आपको यहाँ पे मैंने आपको बताया भी था प्रॉपर तरीके से। सवाल ये है दोस्तों कि आप लोग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वगैरह ये तो चलो ठीक है, एक सेकेंडरी मैटर है, बहुत सारे मैंने वीडियोस पे कर रखा है। मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि कैसे आप प्रिपरेशंस करें। देखो, दो ऑप्शंस आप लोगों के होंगे, एक तो हमारा सेल्फ स्टडी मोड होता है, एक हमारा स्मार्ट ऑनलाइन स्टडी मोड होता है। अगर आपके पास सेल्फ स्टडी में देखो बेस्ट बुक की बात किया जाए तो बेस्ट बुक में क्वेश्चंस की प्रैक्टिस के लिए यूथ कंपटीशन की बुक सफिशियंट रहेगी, और अड्डा 247 की भी एक आपकी सिविल प्रोफेशनल और इलेक्ट्रिकल प्रोफेशनल नॉलेज बुक, जहाँ पे डेडिकेटेड आप दोनों में से किसी एक को देख सकते हैं, जिसमें आपको कहीं ना कहीं डेडिकेटेड क्विक फॉर्मेट में कॉन्सेप्ट मिल जाएंगे और चैप्टर वाइज मिलेंगे और उसी चैप्टर पे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी मिलेगी। This is the good for you. Youth competition में वही ड्रॉबैक है कि आपको चैप्टर वाइज क्वेश्चंस हैं बट कॉन्सेप्ट नहीं है, और उस लेवल पे कॉन्सेप्ट नहीं है, और क्वेश्चंस के नीचे जस्ट आंसर दे दिया है, जो कि हमारा सीपीआर मॉड्यूल ऑलवेज कहता है कि आपको ऐसे प्रैक्टिस नहीं करना चाहिए अपनी प्रिपरेशन। हम हमेशा कहते हैं कि क्वेश्चंस अपने कंसेप्ट को बिल्डअप करो, लाइक इस तरह से। जैसे सपोज करो मैंने एक कॉन्सेप्ट आपको दिया हाइड्रोस्टैटिक लॉ, सपोज करिएगा दोस्तों, तो आपको प्रॉपर हाइड्रोस्टैटिक के नियम का कॉन्सेप्ट अच्छे से प्रॉपर नोटबुक में इसको एकदम डिटेल नोट्स बनाओ आप। फिर इसी पर्टिकुलर का जैसे कि ये फार्मूला क्या होता है, फार्मूले का एक नोटबुक बनाओ छोटा सा, एक डिटेल नोट्स होना चाहिए, एक आपका शॉर्ट नोट्स होना चाहिए, जिसमें आपको बस इतना लिखना है कि ये D P by D H हमारा किसके बराबर, डब्ल्यू के बराबर, जो कि हाइड्रोस्टैटिक के नियम है सर। और ये आपको हर एक सब्जेक्ट का बनाना है और हर एक सब्जेक्ट में, और इसको हमें जब नोटबुक बनाए तो स्पेसिफिक वेट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, ऐसे कुछ पॉइंट्स जो आपको लगे उसको अंडरलाइन करो। हाइड्रोस्टैटिक लॉ किसके लिए लगता है, फ्लूइड स्टैटिक जब रहता है, कुछ पॉइंट्स जो आपको लगते हैं अंडरलाइन किया करो, हाईलाइट किया करो। ये ना आपको डिटेल नोट्स बनाने का तरीका है। और जब फार्मूला बुक बनाए, मिस्टेक बुक बनाए, नोटबुक बनाए तो आपको फार्मूले लिखना है। बाकी अगर आपको लगता है कि कोई चीज में कंफ्यूजन है आपको उसके, फिर उसके बाद जैसे कि आप लोगों को क्वेश्चंस बनाना, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आपको ऐसे करना है। जैसे लेट्स सी कि आपने इसी तरह के आपने पूरे चैप्टर की स्टडी कर लिया, अब इस चैप्टर के 20 क्वेश्चंस पकड़ो। आज आपने पूरे चैप्टर को पढ़ा, 20 क्वेश्चंस को पकड़ो। जस्ट देखो questions CPR, concept practice revision. Concept जब भी आप तैयार कर रहे हैं दो चीजें आपका बनना चाहिए, एक डिटेल नोट्स बनना चाहिए, एक शॉर्ट नोट्स बनना चाहिए। शॉर्ट नोट्स में की पॉइंट्स और फार्मूला होना चाहिए। प्रैक्टिस कन्वेंशनल तरीके से छोड़ो, देखो आपके पास ऑप्शंस है, आप पूरे साल मेहनत करना चाहते हैं या फिर मतलब कई साल मेहनत करना चाहते हैं या 6 से 7 महीने। देखो अभी आप डेवलपमेंट फेज में हो, आप अपने तरीकों को बदल करके शायद आपका सिलेक्शन हो सकता है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं कि पूरे वीडियो को देखिए। हालांकि आप ये भी सर, मैंने हमेशा आपको पता है पॉजिटिवली समझाने की कोशिश की है। और आपको कॉल होता है बेटा कि 20 क्वेश्चंस को आपको कितने टाइम में करना है बेटा, 10 मिनट में। कितने मिनट में, 10 मिनट में। तो 10 मिनट में आप 20 में सॉल्व करो और पता करो कितने क्वेश्चंस हुए। जैसे पहला क्वेश्चन सॉल्व करोगे हो सकता है आपका बन जाएगा, दूसरा क्वेश्चन सॉल्व करोगे नहीं बनेगा, या चलो कोई बात नहीं, सही या गलत जो भी होगा, लेकिन रुकना नहीं है आपको। जैसे टेस्ट देते हैं पेपर में आप, अगर मान के चलो आपने देखा कि 20 में हमें कितना बना, 12 क्वेश्चंस हमने सही किया, 8 क्वेश्चंस गलत किया। जैसे ये क्वेश्चंस हो सकता है आपका गलत हो, जैसे piezometer is use to measure the, आप हो सकता है लो प्रेशर मार के आए हो, जबकि आंसर हमारा मॉडरेट प्रेशर है। तो ये जो ये क्वेश्चंस है ना, आप इसको मिस्टेक बुक में नोट करो, एक डायरी बनाओ बड़ी सी, जिसमें जितने भी क्वेश्चंस आपके गलत हुए हैं, ये क्वेश्चंस एग्जाम में आपको क्या दिलाएगा, सिलेक्शन दिलाएगा। यही क्वेश्चंस जनरल बच्चा पेपर में पहली बार जब आता है तो गलत करता है, और आप इसको सर झुकाइए, ये क्वेश्चंस आपको सिलेक्शन की तरफ ले जाएगा, ये क्वेश्चंस आपको भीड़ का हिस्सा बनाएगा। आपका सिलेक्शन अच्छे क्वेश्चन से होना है।
ऐसे आप हर दिन आप एक टेस्ट से होके गुजरेंगे जिससे आपको पता चलेगा कि 20 मिनट में 20 क्वेश्चंस को सॉल्व करने के कितना टाइम दे रहे हैं, क्या आपकी स्पीड है, क्या आपका एक्यूरेसी है, किस लेवल पे आपने इस कॉन्सेप्ट की अंडरस्टैंडिंग बनाई। और आप अगर उस तरीके से करेंगे जैसे आपने क्वेश्चंस देखा, सॉल्व किया, आ गया तो ठीक है, तुरंत पीछे आंसर मैच करा दिया, दूसरा क्वेश्चन सॉल्व किया, आया, आपने टिक किया, सॉल्व किया, फिर उसको पीछे से मैच करा दिया। अगर गलत भी हुआ तो अपने आप को एक्सक्यूज क्या दे रहे, अरे ये पेपर में गलती नहीं करूंगा, थोड़ी सी मिस्टेक हो गई, ये तो सर ने बताया था। यार ये चीजें आपकी ना आपको बर्बाद कर देती है, ये आदत आपको बर्बाद कर देती है। तो गुजारिश है ऐसा ना करें। और रिवीजन जब भी करें तो आपने प्रॉपर डिटेल नोट्स बनाई है, डिटेल नोट्स बनाया है, एक आपको शॉर्ट नोट्स बनाए है, एक मिस्टेक बुक। तो रिवीजन्स हमेशा डेली होना चाहिए, वीकली होना चाहिए, मंथली होना चाहिए। दिन में एक घंटे आपको रिवीजन्स डेढ़ घंटे करना पड़ेगा। वीक में एक दिन आपको पूरा रिवीजन्स के लिए देना पड़ेगा, मंथ में कम से कम तीन दिन आपको। फिर जब तीन महीने हो जाए तो आप पांच से छह दिन ऐसा निकालिए जहां पे पूरे पहले के तीन महीने के कंटेंट को रिवाइज करना, कहां कहां से, शॉर्ट नोट से और मिस्टेक बुक से। फिर उसके बाद छह महीने हो जाए तो करीब दस दिन आप दबा करके टाइम दीजिए अपने पूरी प्रिपरेशन जर्नी को। रिविजन्स बहुत जरूरी, तीनों ही सफलता के सबसे बड़े पिलर्स हैं। ये तरीका है आपको प्रिपरेशंस करने का। अब रही बात, ये सवाल आपके मन में बैठ रहा होगा कहां से करें, तो यार देखो सीपीआर टेक्निक आपने जाना है, सीपीआर टेक्निक से ही आपको पढ़ाई करनी है दोस्तों। अब आप पढ़ाई आप चाहे तो हो सकता है ऑफलाइन कर दो, पचास हजार रुपये आपका है बजट, खाने पीने रहने का, कोचिंग की फीस आती है, आप अच्छी पढ़ाई कर सकते हैं। आप सेल्फ स्टडी भी कर सकते हैं, आपके पास बुक हो सकता है, आप यूट्यूब के माध्यम से, जैसे मैं SSC JE का फाउंडेशन टाइप का क्लास दे रहा हूँ शाम को सात बजे, सिविल और मैकेनिकल इंजीनियर सबको दे रहा हूँ। Let's wait and watch. और आइए सब लोग क्लास करिए, जबरदस्त क्लास आप लोगों के लिए चल रही है यार। और एक होता है कि कस्टमाइज तरीके से मैंने आपको हमेशा बताया है कि दोस्तों अगर आप अड्डा 247 पे ट्रस्ट करते हैं, बिलीव करते हैं, आपको हमारी क्वालिटी पसंद आती है, तो मैं आपको हमेशा कहता हूं कि आप महापैक ज्वाइन करिए, क्योंकि अभी SSC JE मैकेनिकल का भी बैच आज से ही स्टार्ट हुआ है, सिलेक्शन बैच, फाउंडेशन बैच, एकदम डिटेल है, 650 घंटे की क्लास है, बहुत डेट था टेक और नॉट टेक। और यहाँ पे मैकेनिकल के बाद सिविल का भी स्टार्ट हुआ है। ये बैच आपको कभी निराश नहीं करेगा। महापैक में आपको आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से टेस्ट सीरीज भी मिल जाएगा, ई बुक में, आरआरबी, एएलपी, जेकेएसएसबी, तमाम तरह के स्टेट सेंट्रल लेवल के एग्जामिनेशंस के महापैक में बैचेस इंक्लूड है। और सबसे बड़ी बात क्या है मैं आपको बता देता हूँ, ये महापैक की एक दिन का खर्च आपको जो गिरेगा ना, पाँच रुपया चार रुपया गिरेगा। तो अब आप बताइए चार से पाँच रुपये में आपको सब कुछ एक्सेस दिया जा रहा है, उससे क्या, उससे बड़ा क्या हो सकता है दोस्तों। इसके लिए आपको बारह महीने के लिए रेगुलर बच्चे पैंतीस सौ रुपये पे करते हैं। मैं ये डबल वैलिडिटी सेलिब्रिटी नहीं बोलूंगा, मैं बोलूंगा चार रुपये पाँच रुपये आप डेली इन्वेस्टमेंट कर रहे हो और आपको हर चीज़ इसमें दी जा रही है। तो why are you not using guys, please go ahead, आज ही ज्वाइन करिए, क्योंकि आज अगर आप महापैक लेते हैं तो लोवेस्ट प्राइस के साथ साथ आपको ये सारे कोर्सेज का एक्सेस भी मिलेगा।
तो जाइए क्विकली अपना मिशन सिलेक्शंस की तरफ बढ़िए। आप इंडिविजुअल बैचेस भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसमें बस होगा कि उस पर्टिकुलर एग्जाम से ओरिएंटेड पढ़ाई की जाएगी, इसमें वो एग्जाम तो होगा। अगर इसने आपने सपोज करो SSC JE कंप्लीट कर लिया, आरआरबी एलपी करना हो या कोई स्टेट या सेंट्रल लेवल के भी कोर्सेज को देखना है तो आप उसमें देख सकते, पुराने सब्जेक्ट के रिकॉर्डेड वीडियो तो देख सकते हैं, आप जा करके देखिए। प्रिपरेशन जरूर करिए, लेकिन मैं आपको बताऊंगा, हाँ, अगर इन सारे कोर्सेज को ज्वाइन करते समय मैं आपको बता दे रहा हूँ कि कोड जो यूज करना है, देखो आपको पता है मैं कितना आप लोगों को गाइड करता हूं दोस्तों, और प्लीज़ अगर आप सीपीआर टेक्निक पे ट्रस्ट करते हैं और आप मेरी क्लासेस पे ट्रस्ट करते हैं, मेरे कंसेप्ट पे ट्रस्ट करते हैं, आपको मेरा सपोर्ट सिस्टम अच्छा लगता है, आप जेन्युइन स्टूडेंट्स हैं और आपको आगे ही ऐसे एक्सेस है, तो मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए Y two zero one code use करिए। ये कोड आपको अमंग ऑल कोड बराबर डिस्काउंट दे सकता है, कम नहीं दे सकता है, इसलिए कोशिश करिए इस कोड को यूज करने का। मेरी तरफ से बस इतना ही। डबल वैलिडिटी भी मिल जाएगी वहाँ पे पे, और आपको अपनी, चाहे आपकी ब्रांच मैकेनिकल हो चाहे आपकी ब्रांच सिविल हो, तो जाइए इलेक्ट्रिकल, सिविल, मैकेनिकल सब लोग यही कोड यूज करके ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू, बहुत अच्छा करेंगे यार। All the best for your future and career. If you have any doubt let me know in the comment section. सबसे ज़्यादा जिस पर्टिकुलर टॉपिक पे डाउट आएगा 2023 के लिए, मैं आप लोगों की डाउट को क्लियर करूंगा दोस्तों, मेरा काम ही यही है। तो How to Prepare मैंने बताया, Live FAQ sessions पे मैंने आपको बताया कि देखो एलिजिबिलिटी को लेकर के मैंने आपको बताया कि 28 साल 30 साल ये बेसिकली है। तो और आपको एक बात बताऊं, SSC JE को लेकर के किसी भी तरह की अगर आपको आ, मतलब कि आ, आपको लगता है कि नहीं आपको कोई डाउट है तो फटाफट बताइएगा। मैं आप लोगों को एक आर्टिकल शेयर करता हूं, मैं आपको बताऊं जिसमें सब कुछ होगा यार, सब कुछ होगा, मैं आपको बताऊं A to Z होगा, A to Z होगा, मैं आपको बता रहा हूं क्या क्या चाहिए, क्या क्या चाहिए, सब कुछ हमारा यहाँ पे। आपको एक सेकेंड रुकिएगा, मैं आपको शेयर ही कर देता हूं बेटा, ताकि आप लोगों को कोई दिक्कत ही ना हो। एक सेकेंड रुकिएगा बस, ताकि ये देखिएगा, ये देखिएगा आर्टिकल्स आपको यहाँ पे सब कुछ बता रहा है, सारे इंफॉर्मेशन है। आ, देखिएगा ये कौन कौन से डिपार्टमेंट में कौन कौन से ब्रांच एलिजिबल है, एज क्राइटेरिया भी देखिएगा 30 साल 32 साल, इस डिपार्टमेंट में हमारा देखिएगा सेंट्रल वाटर कमीशन में 32 साल होता है, और बाकी एज रिलैक्सेशंस भी यहाँ पे दिया हुआ है, एग्जामिनेशंस पैटर्न भी आपको दिया हुआ है, सिलेबस भी हर एक ब्रांच का आपको दिया हुआ है, और ये 2022 का कट ऑफ भी आपको प्रीवियस ईयर के दिया हुआ है। सारे डाउट्स यहाँ पे लिखे हुए हैं। SSC JE का पेपर कब कंडक्ट होता है, मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस क्या चाहिए, नोटिफिकेशंस कब रिलीज होता है, टीयर 2 का एग्जामिनेशंस पैटर्न क्या होगा, ऊपर बहुत सारी जानकारियां मैंने आप लोगों के लिए साझा कर दी है। तो बस यही सारी चीज़ें था। तो मुझे लगा कि आप लोग इस आर्टिकल्स का लिंक भी मैं आप लोगों के लिए वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, सो that जा करके आप लोगों को अगर कोई एलिजिबिलिटी को लेकर के, सिलेबस को लेकर के आपको कौन कौन से डिपार्टमेंट्स एसएससी के थ्रू पार्टिसिपेट करते हैं उसको लेकर के डाउट होगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो मेरी तरफ से बस इतना ही। थैंक यू, थैंक यू यार, थैंक यू। और अपनी जर्नी को स्टार्ट करिए यार, कब तक रोकेगी अपने आप को। जो लोग परसुइंग हैं अभी डिप्लोमा बीटेक में, वो अपने करियर को स्टार्ट कर सकते हैं। और बाकी जो लोग आ, अभी सोच रहे हैं, पास आउट हो चुके हैं, उनको तो करना ही करना है यार। अब नहीं करोगे तो कब करोगे? तो अभी अब करना शुरू कर दो यार, लेट्स गो अहेड, ठीक है। तो स्टार्टिंग से क्लासेस को एक्सेस करिए। अगर आपके पास थोड़ा मोड़ा चार रुपया पाँच रुपया अगर आपको लगता है कि वर्थ इट है तो आप लोग आज से ज्वाइन करके कल से प्रिपरेशन शुरू करिए। नहीं लगता तो आप लोग यूट्यूब पे भी कनेक्ट हो सकते हैं हमारे साथ, ठीक है। Thank you.